हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ Night routine. तो Night routine में मैं क्या क्या बना रही हूँ आप लोग देख लीजिए। तो आज बना रही हूँ मैं मटर पनीर की सब्ज़ी और बनाऊँगी मैं चावल, मतलब जीरे वाले जीरा राइस होता है वो बनाने वाली हूँ। तो आज जितना भी मैं मतलब नाइट का रूटीन होता है मेरा, तो अभी स्टार्ट कर रही हूँ मैं, करीबन बज रहे हैं साढ़े सात और पनीर बनाने वाली हूँ। तो पहले मैं पनीर को मैंने कट कर लिया है और तेल को कर लिया है गरम। तो तेल गरम हो चुका है मेरा। अब उसमें मैं पनीर को थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का फ्राई कर लूँगी। ज़्यादा फ्राई किया हुआ अच्छा नहीं लगता, वरना ज़्यादा फ्राई हो जाता है ना तो रबड़ के जैसे तलने लगता है वो खाने में, तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो सारा पनीर मैंने तल लिया है। उसके बाद हमने गरम तेल में, उसी गरम तेल में हमने जीरा डाल दिया और उसके बाद हमने लहसुन, हरी मिर्ची और प्याज को पीस लिया था। दो तीन प्याज थी, अच्छे से ग्रेवी हो जाए इसके लिए तो उसको मैं पहले पका लेती हूँ। और टमाटर को भी मैंने दो तीन टमाटर को भी पीस लिया है। और उसके बाद फिर मैंने मसालों को एक कटोरी में ले लिया और उसमें पानी डाल दिया, जिसके भिगो लिए मसाले, जैसे कि पिसे हुए मसाले होते हैं, धनिया, हल्दी और लाल मिर्च पाउडर। और ये देख लीजिए, इस तरीके से मैंने अच्छे से मसाला भून रही हूँ जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आए। और जो सफल मटर आती है उसको मैंने उबाल करके रख लिया है यहाँ पर। और ये देख लीजिए कितना अच्छा देखने में आपको लग रहा है ना मसाला, उतना ही बढ़िया स्वादिष्ट सब्जी बनी थी आज की। तो मटर भी ऐड कर देती हूँ जिससे कि थोड़ी बहुत कच्ची रह गई होगी तो वो भी पक जाएगी। और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पानी। और अभी पनीर ऐड नहीं करेंगे, पनीर ऐड करेंगे जब हम अच्छे से हमारा जो ग्रेवी है अच्छे से उबल जाएगी तब। और ये देख लीजिए कैमरा को सेट कर देती हूँ, फटाफट से अपना रूटीन शेयर करती हूँ आप लोगों के साथ।
तो फ्रेंड्स अब मैं इसमें ऐड कर देती हूँ नमक। तो नमक ऐड कर दिया और इसको अच्छे से हम उबाल लेते हैं। उसके बाद हम इसमें पनीर ऐड कर लेंगे। तो चलिए रख देती हूँ इसको दूसरे वाले गैस पे। और हम बनाने वाले हैं अब चावल फटाफट से, क्योंकि इतना जल्दी काम हो जाए इतना अच्छा, अच्छा रहता है, जितनी जल्दी हम लोग फ्री हो जाए उतना अच्छा रहता है। तो ये टुकड़ा हमने एक पनीर का बचा लिया था, मैंने सोचा इसको इस तरीके से किस के डालेंगे तो बहुत अच्छा, मतलब ग्रेवी भी बहुत अच्छी बन जाएगी और स्वाद भी बहुत अच्छा आने वाला है।
तो हम इसको अभी से ग्रेट करके रख लिए थे, जिससे कि बाद में हमको रोटी वोटी बना रहे होंगे तो बीच में घिसना नहीं पड़ेगा। तो इस तरीके से ग्रेट करके रख लेते हैं और बाद में हम इसमें डाल देंगे, सब्जी में अच्छे से उबाल आ जाएगा उसके बाद। तो चलिए अब हम अपने चावल बना लेते हैं। जो तो फ्रेंड्स हमने चावल ले लिए हैं जितने हमको चाहिए थे उतने, यानी कि छोटा वाला गिलास होता वो हमने डेढ़ गिलास ले लिया है। और कुकर में हमने तेल गरम करने के लिए रख दिया। तो तेल गरम हो चुका है तो हम उसमें ऐड कर देंगे जीरा। जीरा अच्छे से तड़कने देंगे और उसके बाद हम अच्छे से चावल को धो के फिर हम चावल ऐड कर देंगे उसमें। चावल मैंने धो के रख लिए है पहले से ही। तो थोड़ी देर के लिए हम चावल को उसको उसमें भूनेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड क्या करेंगे पता आपको? नमक, पानी और नमक डालना है बस। और इतने अच्छे चावल बनते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे बनते हैं। आप लोग एक बार इस तरीके से बनाओगे ना तो डेली फिर इसी तरीके से बनाने वाले हो, मुझे तो पक्का पता है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करके देखिएगा एक बार मेरे कहने से, ठीक है। और ये देख लीजिए फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स ये देख लीजिए मटर अच्छे से उबल रही है, सब्जी हमारी अच्छे से उबल रही है। तो अब हमने इसमें ऐड कर दिया पनीर। मटर थोड़ी कम रह गई थी क्योंकि मैं पहले लाई थी, तो उसके बाद मैंने एक बार मटर आलू की सब्ज़ी बना ली, उसमें से पुलाव बना लिए दो बार, इसलिए मटर थोड़ी कम रह गई, कोई बात नहीं, इस ऐसे ही चलेगी। और जब सब्ज़ी हमारी रेडी हो गई थी ना, और उसके बाद हमने इसमें जो पिज़्ज़ा वाला चीज़ आता है ना, मोजरोला चीज़, सॉरी मोजरोला नहीं, जो प्रोसेस सब चीज़ आता है ना, वो वाला चीज़ मैंने इसमें ऊपर से डाल दिया था। इतना गजब टेस्ट आ रहा था, एक बार आप लोग जरूर ट्राई करके देखना, इतना गजब टेस्ट आ रहा था। तो इसको उबलने देते हैं। चावल को भी हमने बंद कर दिया है कुकर में, तो चावल भी हमारे हो रहे हैं। तब तक हम देखते हैं क्या करें, अपना दूसरा काम कर लेते हैं। आटा हमने लगा के रख लिया है, रोटी भी बनाना ज़रूरी है, फटाफट से रोटी भी बनानी है। तो गैस हमने बंद कर दी है, तो चावलों को उठा के रख देते साइड में, और अब मैं बनाऊंगी रोटियां। तो सबसे पहले मैं गैस कर देती हूँ ऑन, फिर फटाफट फटाफट से थोड़ी रोटियां बनानी है क्योंकि आज क्या है कि चावल बने हैं और मटर पनीर की सब्ज़ी बनी है, इसलिए वैसे ज़्यादा रोटी बनानी पड़ती है, लेकिन चावल बनते हैं ना तो रोटी कम बनानी पड़ती है मुझे। तो फटाफट से मैं रोटियां बेल लेती हूँ फ्रेंड्स। और एक एक बात मैं आप लोगों से बोल देती हूँ कि जो भी मेरे वीडियो पे फर्स्ट कमेंट करेगा उसका नाम मैं नेक्स्ट वीडियो में लूँगी। जो भी मेरे वीडियो पे ना फर्स्ट कमेंट फर्स्ट लाइक करेगा ना, तो उसका भी उसका चैनल का नाम मैं नेक्स्ट ब्लॉग में लूँगी। ऐसे ही मैं हर वीडियो में किया करूँगी। जैसे कि आपने इस वीडियो पे फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट किया तो नेक्स्ट वीडियो में जो डालूँगी ना उसमें उसका नाम ज़रूर लूँगी मैं, कि उनको भी सब लोग सपोर्ट करिएगा। तो देखती हूँ कौन मुझे फटाफट से फर्स्ट लाइक फर्स्ट कमेंट करता है, तो उसका नाम, किसका नाम लेती हूँ मैं नेक्स्ट ब्लॉग में, ठीक है। आशा करती हूँ कि आप लोग ज़रूर फर्स्ट कमेंट करोगे और थोड़ा सा मुझे भी सपोर्ट कर देना, मैं आपको सपोर्ट कर दूँगी थोड़ा सा।
तो रोटियां बनाती जा रही हूँ, बनाती जा रही हूँ फ्रेंड्स। और इसके बाद फिर मुझे खाना खा पी के किचन को भी समेटना है भाई। डेली हम औरतों का यही काम है। और कोई कोई सोच रहा होगा कि मैंने किचन से ही अपना वीडियो स्टार्ट किया और किचन में ही ख़त्म कर दिया, लेकिन सबसे बड़ी बात तो ये है ना फ्रेंड्स कि हम लेडीज़ों के ज़्यादातर ज़िंदगी किचन में ही निकल जाती है। तो बस Night routine का क्या मतलब, Night routine का मतलब यही है कि किचन में, किचन से स्टार्ट कर लिया है मैंने। ये देख लीजिए मेरा खाना रेडी हो चुका है। ये प्याज और टमाटर का सैलेड है और सब्जी, रोटी। तो फटाफट से खा पी के मैं आ गई हूँ किचन में, क्योंकि किचन को समेटना बाकी रह गया अभी। तो अच्छे से मैं किचन को जो गैस है ना उसको अच्छे से गीले कपड़ा करके पोंछ देती हूँ। एक दो दिन बाद मैं धो भी देती हूँ, लेकिन अभी मैं थक चुकी हूँ सारा दिन काम करते करते। और ये देख लीजिए, तो अच्छे से मैं गैस को पोंछ पोंछ दूँगी एकदम बढ़िया से। और फिर जो हमारे गैस रखने की स्लिप है ना उसको भी अच्छे से हम साफ़ कर देंगे। और फिर उसके बाद हमको धोना है बर्तन। और फ्रेंड्स एक बात और मैं आप लोगों को बता देती हूँ, बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि मैं मतलब वीडियो के अलावा भी घर पे कोई वर्क करती हूँ, यानी कि घर पे कोई काम करती हूँ, तो आप लोगों को मैं जवाब दे देती हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि आप लोग मेरी फैमिली हो तो आप लोगों को सब कुछ जानने का हक है। तो फ्रेंड्स हाँ, मैं यूट्यूब पे वीडियो बनाने के अलावा भी घर पे वर्क करती हूँ, यानी कि घर पे सिलाई करती हूँ मैं। तो एक वीडियो मैं सिलाई का भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, तो दिखाऊँगी मैं किस तरीके से सिलाई करती हूँ और क्या सिलती हूँ मैं, कैसे सिलती हूँ, कितना पैसा मिलता है उसका और कैसे मिलता है, ठीक है। तो वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अगर आप लोगों को सुनना है, देखना है तो प्लीज़ मुझे बताना, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो बर्तनों को मैंने मांज दिया है और अच्छे से फटाफट फटाफट से धो देती हूँ। और उसके बाद कुछ नहीं, इनको दवाई देना है, सुबह शाम को दोनों टाइम दवाई देना होता है मेरा। बस फिर इसके बाद कोई रूटीन नहीं, सब ख़त्म, बस इतना ही मेरा होता है। लेकिन क्या करूँ, मैं कट कर करके बनाती हूँ वीडियो, क्योंकि अगर मैं फुल शेयर करूँगी ना तो आप लोग देखोगे देखोगे भी नहीं पूरा, और वो भी कम से कम तीस चालीस मिनट का हो जाएगा। तो इसलिए मैं कट कर कर के वीडियो बनाती हूँ। तो बर्तन भी मेरे धुल चुके हैं और गैस भी मेरी साफ़ हो चुकी है, स्लिप भी साफ़ हो चुकी है, अच्छे से मेरी किचन क्लीन हो चुकी है। तो आप लोग को दिखाती हूँ अभी। और थोड़े से बर्तन और रखे, उनको भी फटाफट से धो दिया मैंने, साफ कर दिया पूरा।
तो मैं सिंक को भी अच्छे से धो देती हूँ और ये देख लीजिए, क्योंकि यहाँ पर भी गंदगी इकट्ठी हो जाती है, बर्तन धोते रहते हैं ना तो यहाँ पे साबुन का चिकनाहट और जो तेल की जो बर्तनों में से तेल की चिकनाहट निकलती है वो यहाँ पे इस तरीके से इकट्ठी हो जाती है ना तो यहाँ पर भी मतलब थोड़ी थोड़ी गंदगी इकट्ठी हो जाती है तो इसको भी मैं धो देती हूँ फटाफट से। और तो फ्रेंड्स Night routine का सबसे लास्ट काम रह गया मेरा और इसके बाद बस मेरा आराम स्टार्ट हो जाएगा। और अभी करीबन कितने बज रहे हैं पता है आप लोगों को? ग्यारह बज रहे हैं, सात बजे से ग्यारह बजे का Night routine है ये मेरा। तो लास्ट रह गया बोतलों को भरना और ये डायरेक्ट नल आते हैं तो डायरेक्ट मैं भर लेती हूँ। ये टंकी में से पानी नहीं आ रहा, डायरेक्ट बोरिंग में से आ रहा है। तो इसको मैं अभी बोतलों को अच्छे से धो के भर के रख देती हूँ, जिससे कि रात को ज़रूरत रहती है ठंडे पानी की। तो फ्रेंड्स आप लोग बताना कि आप लोगों को कैसा लगा मेरा वीडियो। अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर न्यू आ गए हो तो। मुझे पता है आप लोग ज़रूर सब्सक्राइब करोगे। और मिलती हूँ मैं नेक्स्ट अच्छे से, बहुत अच्छे से वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, see you soon.